क्या आपको कभी स्टैटिक बिजली का झटका लगा है? क्या आपने कभी सोचा है कि बिजली कैसे और क्यों बनती है? आइए इस वीडियो में देखते हैं। पूरे ग्रह में एक वर्ष में लगभग 1.4 बिलियन बार बिजली गिरती है, जिसमें से लगभग एक चौथाई जमीन पर पहुंच जाती है, बाकी बादलों के भीतर या एक बादल से दूसरे बादल के बीच में होती है। इस बिजली के घटना को जानने के लिए सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी क्या होती है। हम जानते हैं कि प्रत्येक वस्तु परमाणुओं से बनी है। प्रत्येक परमाणु समान संख्या में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन द्वारा संतुलित होता है। और हम ये भी जानते हैं कि धातु या मेटल्स इलेक्ट्रॉन्स लूज कर सकते हैं, इसलिए वे बिजली के गुड कंडक्टर होते हैं, और नॉन मेटल्स इलेक्ट्रॉन्स लूज नहीं करते, इसीलिए वे बिजली के बैड कंडक्टर होते हैं। जब हम कार्पेट पर चलते हैं तो घर्षण के कारण शरीर इलेक्ट्रॉन्स को लूज करता है और ओवरऑल पॉजिटिव बन जाता है। जब हम धातु के दरवाजे के संपर्क में आते हैं तो धातु के ये इलेक्ट्रॉन्स हमारे बॉडी में आ जाते हैं, जिसके कारण हमें बिजली का झटका लगता है। बिजली गिरने के दौरान भी यही घटना होती है। यह प्रक्रिया बारिश के समय शुरू होती है, जब गर्म हवा पानी की बूंदों के साथ तेजी से ऊपर जाती है और ऊपरी ठंडी हवाओं के बर्फ क्रिस्टल के साथ टकराती है। ऐसे में फ्रिक्शन या घर्षण के कारण स्टैटिक चार्ज डेवलप होता है। जब इस तरह का चार्ज अधिक मात्रा में तैयार होता है तो बिजली तैयार होती है। यह एक बादल के भीतर या एक बादल से दूसरे बादल के बीच में तैयार हो सकती है। जब बादल का नेगेटिव चार्ज जमीन के पॉजिटिव चार्ज के साथ अट्रैक्ट होता है तब हमें बिजली का पहला पड़ाव डाउन स्ट्राइक दिखाई देता है, जो कि एक सेकंड के 20,000वें हिस्से में 200 किलोमीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से होता है। इससे बादल और जमीन के बीच एक कंडक्टिव पाथ बन जाता है। इस पाथ के कारण सभी चार्ज बादल से जमीन पर आ जाते हैं, जिसे रिटर्न स्ट्रोक कहते हैं। इस स्ट्रोक के दौरान करीब 1 लाख एम्पियर 1 लाख किलोमीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से लगभग 50,000 डिग्री सेल्सियस से फ्लो होता है। इस उच्च तापमान के कारण बिजली के भीतर की हवा विस्फोटक रूप से विस्तारित होती है, जिससे शॉक वेव बनता है और हमें बिजली की आवाज सुनाई देती है। एक मजेदार तथ्य, क्योंकि प्रकाश की गति ध्वनि की गति से अधिक है, इसीलिए हमें पहले बिजली का प्रकाश दिखता है और फिर हमें ध्वनि सुनाई देती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक बटन दबाना न भूलें और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं। ऐसे और शैक्षिक वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए Science Seekho को। मिलते हैं अगले वीडियो में।